तो अभी हम लोग सीखेंगे ये horizontal type tool and vertical type tool. तो ये दो जो टूल है ये एग्जैक्टली टाइप नहीं होता है इनसे, मतलब आप कोई पैराग्राफ या कुछ आप इसमें टाइप नहीं कर सकते, आप सिर्फ कुछ एरिया को आप सिलेक्ट कर सकते हैं टाइप के हिसाब से। तो आइए हम लोग ये चीज़ अभी करते हैं। तो यहाँ मैंने एक पिक्चर लेके रखी है, बट यहाँ एक प्रॉब्लम है कि थोड़ा सा एरिया एक्स्ट्रा है। तो ये थोड़ा सा एरिया को अगर आप फिल करना चाहते हैं तो आप कंट्रोल टी करके ऑल्ट एंड शिफ्ट करके आप इस पिक्चर को थोड़ा सा इसका साइज आप बढ़ा सकते हैं। बट हम लोग हमेशा क्या बोलते हैं कि इमेज का साइज़ अगर छोटा है तो उसको आप कभी भी स्ट्रेच करके उसका साइज़ आप इंक्रीज मत कीजिए। बट आपके पास अगर स्मार्ट ऑब्जेक्ट का ऑप्शन है, अगर आपका इमेज स्मार्ट ऑब्जेक्ट आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अगर इमेज का साइज़ बहुत छोटा है तो आप अगर स्मार्ट ऑब्जेक्ट यूज़ भी करेंगे तो भी वो इमेज मतलब पिक्सलेट हो जाएगा, ब्लरी हो जाएगा, ये हम लोग सब जानते हैं। तो अभी मैं क्या करूँगी, ये जो एक्स्ट्रा एरिया है उसको मैं हटा ही दूंगी, मुझे ये एक्स्ट्रा एरिया नहीं चाहिए। तो मैं image and then I go to trim and okay. देखिए कुछ नहीं हुआ। आप फिर से जाइए इमेज और ट्रिम, आप यहाँ से कीजिए बॉटम राइट लेफ्ट पिक्सल, तो आपका जो एक्स्ट्रा एरियाज है, वाइट एरिया था, वो आपका फिर डिलीट हो जाएगा, ट्रिम हो जाएगा। अभी मुझे क्या क्या करना है, इसके ऊपर कुछ text टाइप करना है। सपोज मैंने text ले लिया ये वाला, व्हाट इज लॉरेम इप्सम, या गूगल का कोई text मैं यहाँ से लेती हूँ। सपोज ये, okay, what is lorem ipsum. तो फिर से मैं photoshop में गई और मैं इस टूल पे क्लिक किए, horizontal type mask tool. तो ये टूल पे मैंने क्लिक कर लिया और अभी मैं यहाँ एक बार क्लिक करूँगी, ये जो मेरा एरिया है यहाँ। अब देखिए आपका फुल फाइल यहाँ मास्क हो गया। मास्क का जो डिफ़ॉल्ट कलर होता है वो होता है रेड, तो इसीलिए ये रेड दिखा रहा है। फिर से मैं यहाँ क्लिक करती हूँ, आप थोड़ा सा वेट कीजिए तो देखिएगा कि आपका फुल फाइल एकदम फुल रेड हो जाएगा। अभी आप यहाँ कुछ टाइप कीजिए, कहीं क्लिक मत कीजिए। आपको अगर ये font का साइज़ बहुत बड़ा करना है या छोटा करना है, आप जैसे चाहे कीजिए, बट अभी आप कहीं भी अभी क्लिक मत कीजिए। अगर आप कहीं भी क्लिक करेंगे ना तो ये पूरा masking हट जाएगा और ये जो text है वो एक एक selection में कन्वर्ट हो जाएगा।
ये जो रेड एरिया है इसका मतलब है कि आपका ये जो इमेज है, इमेज अभी पूरा मास्क है एक्सेप्ट जहाँ मैं टाइप कर रही हूँ वहाँ। सपोज ये मेरा text हो गया, I am happy कि ठीक है चलो यही text मुझे यूज़ करना है, या मैं थोड़ा सा text का जो बोल्डनेस है वो मैं इंक्रीज कर देती हूँ। अभी आप यहाँ से इधर आप ये जो टिक साइन है इस पर क्लिक कीजिए, इधर आप यहाँ से कुछ भी टूल पे आप क्लिक कर सकते हैं। और कलर मैं यहाँ दे देती हूँ सपोज ब्लैक, ये आप टिक पे क्लिक कीजिए। अब देखिए वो जो text मैंने लिखा वो भी नहीं रहा, वो जो कलर है वो भी नहीं रहा, कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक अलग से एक selection है what is lorem ipsum. तो what type mask does is just select the area on the image like the text, मतलब जो text आप लिखेंगे वही तरह वही एक selection आपके इमेज के ऊपर आ जाएगा। अभी मैं क्या करती हूँ, suppose control C and control V. अब देखिए जब मैंने कंट्रोल सी ऑन और कंट्रोल वी किया तो इस इमेज से वही वाला जो selection हुआ था what is lorem ipsum वो अलग से कॉपी होके यहाँ पेस्ट हो गया। अभी मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करती हूँ लेयर के ऊपर, नॉट ये लेयर thumbnail पर थोड़ा सा साइड में जाके, और यहाँ से मैं देती हूँ ड्रॉप शेडो। ये देखिए अभी आपको दिख जाएगा आपका जो ये जो text है वो। अगर मुझे थोड़ा सा इसमें बेवल एंड एम्बॉस देना है वो भी मैं यहाँ से दे सकती हूँ। सपोज मुझे टेक्सचर नहीं देना है, मुझे सिर्फ कॉन्टूर देना है, वो भी मैं यहाँ से दे सकती हूँ। अगर सिर्फ ड्रॉप शेडो देना है वो भी मैं यहाँ से कर सकती हूँ, और फिर ड्रॉप शेडो का जो भी मुझे चेंज करना है इसका साइज और कुछ भी वो मैं यहाँ से कर सकती हूँ। तो ये मेरा हो गया horizontal type mask tool. Similarly और एक टूल है वो है vertical type mask tool. वो आपको यहाँ से भी मिल सकता है या आप यहाँ से भी कर सकते हैं। ये ऊपर जो एक सर्च बटन है, अगर आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपके पास वो ऑप्शन आ जाएगा टूल का। So I type vertical type mask tool. तो vertical type mask tool के लिए आप लेयर वन मतलब जिस पे मेरा इमेज है उसको सिलेक्ट कीजिए और आप ऐसे क्लिक कीजिए। तो अब देखिए ये एकदम वर्टिकली सिलेक्ट हुआ है। तो मैं यहाँ टाइप कर रही हूँ suppose what is lorem ipsum.
ये आपका हो गया। ये देखिए ऐसे सेम सिलेक्शन सी वर्टिकल में कंट्रोल सी कंट्रोल वी। अच्छा, ये जो मैंने अभी जो इफेक्ट डाला है ये लेयर स्टाइल है, ये जो ऑप्शन है इसको हम लोग बोलते हैं layer style, we all know that. तो मुझे ये जो इफेक्ट है इसको मुझे कॉपी करना है। कैसे कॉपी करेंगे? इसके ऊपर आप राइट क्लिक कीजिए, then copy layer style and paste layer style. तो वो सेम इफेक्ट जो आप यहाँ डाले थे, मतलब ये horizontal type mask tool के टाइम, वो सेम इफेक्ट आप ये वर्टिकल जो type mask tool है उसका जो आउटपुट है उसमें भी आप डाल सकते हैं। तो ये मेरा हो गया horizontal type mask tool and vertical type mask tool. अब ये जो text है, मतलब टाइपोग्राफी जिसको हम बोलते हैं, उसमें this is the main thing. First आप क्या font चूज कर रहे हैं, आपका font का रीडेबिलिटी कितना है, मतलब line height, then letter spacing, then paragraph, colour, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।